हेलो फ्रेंड्स, welcome. आज की वीडियो में हम Interview questions या पैटर्न पर बात करेंगे। यूट्यूब या इंटरनेट पर इसके बारे में काफ़ी वीडियोस मिल जाएंगी जो आपके लिए हेल्पफुल भी होती हैं, जिसमें top one, top ten, top twenty इस टाइप की कुछ ऐसे questions दिए होते हैं। उसमें हमारे channel में भी एक इसी तरह की एक वीडियो है जिसमें questions पे मैंने एक, जिसमें हैंड रिटन questions की एक मैंने वो वीडियो बनाई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सो, इस वीडियो में हम सिर्फ कुछ सिलेक्टेड पॉइंट्स पर बात करेंगे जो एक्चुअल में आपके काम आएंगे, जो आपको प्रिपेयर करने हैं। Because मैं जब as a fresher job search कर रहा था तो मैंने अराउंड ट्वेंटी प्लस कंपनीज़ या फिर कॉन्ट्रैक्टर साइट्स बोल लो उसमें इंटरव्यूज़ दिए थे और सब में ऑलमोस्ट सेम पैटर्न होता है। ये चीज़ मैंने नोटिस की थी जो काफ़ी इजी है, बट हमें वो एज ए Fresher वो डिफ़िकल्ट लगता है, क्योंकि हम जो चार साल बीटेक या डिप्लोमा एमटेक एक्सेट्रा में जो पढ़ते हैं वो सिलेबस काफ़ी आउटडेटेड है और उसमें बस थ्योरेटिकल नॉलेज है जो बस हमें पेपर्स पास करने या फिर डिग्री सर्टिफिकेट एक्सेट्रा लेने के लिए होता है। प्रैक्टिकली हमारा नॉलेज ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होता है और यही मेन रीज़न है कि हमें जॉब नहीं मिल पाती है। सो जॉब ना मिलने का मेन रीज़न ये भी है कि अ लेबर और a mason have more practical knowledge than a fresher engineer. So जब एक दो साल अगर आपका एक्सपीरियंस हो जाता है then इतना डिफ़िकल्ट नहीं होता आपको जॉब लेना, because आपके लिंक्स बन जाते हैं या फिर आपको नॉलेज हो जाती है, तो उसके बेस पे आप थोड़ा इजीली जॉब ले सकते हो। सो इंटरव्यू में सबसे पहले इंट्रोडक्शन हो गया, then education, strength, weakness etcetera होता है, जिस पे हम यहाँ पे बात नहीं करेंगे। Then technical things जो आज सबसे ज़्यादा आपसे पूछी जाती हैं, हम सिर्फ उसी के बारे में यहाँ पे बात करें।
So first point is drawing reading. आपको drawing पढ़नी आनी चाहिए, ज़्यादा नहीं, बस Basic knowledge ले लेके जाओ। जैसे उसमें ग्रिड पॉइंट्स कहाँ पे हैं, या फिर कहीं साढ़े चार इंच या नौ इंच की वॉल्स कहाँ पे दी हैं, स्टील बार्स कैसे प्रोवाइड किए हैं। समटाइम्स इंटरव्यू क्या करता है कि जो ड्राइंग्स दे देते हैं आपको एक, और उसको देख के आपको उसकी डिटेल्स बतानी होती है। अगर सही बता देते हो आप तो बस इतने से आपकी सिलेक्शन हो जाती है। फॉर एग्जांपल अगर आपको एक बीम की स्टील डिटेल दे दें और बस एक क्वेश्चन पूछेंगे वो आपसे कि इस ड्राइंग को आप देख के बताओ कि क्या समझ आता है इसमें, सो, ये उनका फर्स्ट एंड फाइनल क्वेश्चन होता है। उसमें एक्स्ट्रा वार्स जो या फिर टॉप या बॉटम में जो स्टील का डाया या रिंग्स की स्पेसिंग एक्सेट्रा, ये सब आपको रिप्रेजेंट करना होता है उनको, वो भी लॉजिकल आंसर्स के साथ। मीन्स कि अगर वो बीच में आपसे इंटरव्यूअर क्वेश्चन पूछ ले कि अच्छा ये बताओ कि टॉप में क्यों दी है एक्स्ट्रा वार्स, ये बॉटम में क्यों नहीं है, या फिर जो स्टिरप्स हैं, स्टिरप्स को आप रिंग्स भी बोल सकते हो, स्टिरप्स कॉर्नर में क्लोज क्यों है, सेंटर में दूर दूर क्यों है ये, या फिर जो क्रैंक्स दिए हुए होते हैं, क्रैंक्स को समझ रहे हो ना, क्रैंक्स का किस लिए दिए हैं क्रैंक्स, मीन्स कि अगर मान लिया हम क्रैंक्स ना दें स्लैब में तो उसका क्या लॉस हो सकता है। सो, जो ये क्यों है, मतलब कि जो भय है, इसका आंसर आपको आना चाहिए, ठीक है। So second point is BBS, bar bending schedule. ये वो टॉपिक है जो हर इंटरव्यूअर पूछता है। अगर फर्स्ट जॉब के लिए जा रहे हो तो बस इसका बेसिक सीख के जाओ आप, जो मैनुअली BBS कैसे बनाते हैं, आप आप कॉन्ट्रैक्टर को कैसे बताओगे कि किस डाया की कितने वार्स का बंडल यूज़ होगा। तो और अगर एक एक्सपीरियंस हो आप, देन आपको एडवांस में BBS आना चाहिए, जो एक्सेल शीट्स में बनता है। उससे क्या होता है कि टाइमली बन जाता है, उसमें शॉर्ट टाइम में काफ़ी जल्दी आप उसको पूरी Building का BBS बना सकते हो। अदरवाइज़ जो आप मैनुअली करते हो वो एक स्टार्टिंग स्टेप है, उससे आपको टाइम ज़्यादा लगता है। BBS के बारे में जस्ट बेसिक इन्फो लेके जाओ, लाइक इसकी डेफिनेशन क्या होती है, ये जो बनाने का पैटर्न होता है, जैसे ये देखो इसमें यहाँ पे एक पैटर्न दिया हुआ है, एक जनरल सा पैटर्न है ये, जैसे इसमें डिस्क्रिप्शन है, डाया क्या है उसका, या फिर उसकी लेंथ कितनी है, नंबर ऑफ वार्स, या फिर टोटल लेंथ। टोटल लेंथ हो जाएगी वही जो नंबर को आप इससे लेंथ से डिवाइड कर मल्टीप्लाई कर दोगे। इसी तरह वेट और एंड में इसका जो टोटल वेट निकालते हैं, टोटल वेट निकलेगा जब आप सारे टोटल वेट आप इस तरह से निकालो कि आप चाहे उसमें मर्ज कर दो एट एम एम का, टेन एम एम का, ट्वेल्व का, सबका वेट निकाल लो एक जनरल सा। अगर आप अलग से निकालना चाहते हो कि एट का कितना है, टेन का कितना है, तो उसका भी निकाल सकते हो आप। और वेट ऑफ स्टील का एक फार्मूला है D square L upon one sixty four. So ये जनरल फार्मूला ये आपका हर जगह, मतलब कि इसको अब एक तो होता है कि आप वेट पर यूनिट निकाल सकते हो पर मीटर का, उसका आपको डायरेक्ट इंटरनेट पे भी मिल जाएगा, बट उससे बेटर है कि आप डी स्क्वायर एल करो, बिकॉज़ एल करके आप टोटल लेंथ का एक साथ के साथ ही निकल जाता है, अदरवाइज़ आपको एक अलग से रो बनानी पड़ेगी। सो वैसे जो 12 मीटर की जो लॉन्ग का सरिया आता है, जो जनरल 12 मीटर का होता है एक सरिया, उसकी एक बंडल का वेट होता है 85 टू 95 केजी। और जो टोटल वेट से आप आइडिया लगा सकते हो कि नंबर ऑफ़ बंडल्स कितने आ रहे हैं। मान लिया आपका इतने हज़ार टन दिया हुआ है या इतने टन का आपका स्टील आया है साइट पे, तो आप उससे एक आइडिया ले लोगे कि इतने बंडल्स आए होंगे, ठीक है। सो एक और बात है कि जो नंबर ऑफ़ बार्स को बंडल में कन्वर्ट करना भी आना चाहिए आपको, कि एक बंडल है उसमें आठ एम एम का है तो कितने बार्स होंगे, टेन का है कितने होंगे, ट्वेंटी का है तो कितने होंगे। जैसे जैसे डाया बढ़ता है बंडल्स में नंबर्स कम होते जाते हैं। सो इतना सफिशेंट होगा Fresher लेवल पर आपको। ओके, सो थर्ड पॉइंट है आपका Layout. देखो कोई भी Building जब स्टार्ट होती है तो एक्सकवेशन से सो उसका जो फर्स्ट वर्क होता है उस खाली प्लॉट में ये डिसाइड करना है कि कहाँ पे फुटिंग्स आएंगी आपकी, देन कॉलम के dimensions, centre to centre spacing etcetera जो ड्राइंग में दिया है आपको उसको रियलिटी में आपको ड्रा करना होता है। इसी तरह ब्रिक वर्क करते टाइम भी Layout का इम्पोर्टेंट रोल होता है। ये एज़ पर ड्राइंग देख के आना चाहिए आपको। ज़्यादा डिफ़िकल्ट तो नहीं है, बस लोग डोर और विंडो वाली जगह जगह पे जो प्लास्टर होता है या पीओपी, पेंट, पुट्टी एक्सेट्रा का जो मार्जिन लेते हैं हम, उसको लेना भूल जाते हैं। बिकॉज़ जब डोर आप फिट करोगे उसमें तो एक तो होता है कि आप at the time of brick work आप डोर लगा रहे हो, और एक होता है अगर आपका सब ब्रिक वर्क लग हो चुका है उसके बाद लगा रहे हो, तो ईज़िली डोर आपका उसमें या विंडो की फ्रेम है जो वो ईज़िली फिट हो सके उसमें। सो इसी हिसाब से आपको उसमें लगाना पड़ेगा। इसी तरह जो स्टेयर केस है, स्टेयर केस देखो one of the most important and calculative है, बिकॉज उसमें आपको स्टेप्स राइजर्स के जो साइज़ हैं या नंबर ऑफ स्टेप्स बॉटम या टॉप में लैंडिंग, लैंडिंग मीन्स जो चौकी होती है अपनी, उसकी लैंडिंग की स्लैब या साथ में जो फिनिश फ्लोर का मार्जिन लेके इस सब का ध्यान रखना पड़ता है आपको। अदरवाइज़ ऊपर तक आते आते जो राइज़र है उसमें थोड़ी गड़बड़ हो सकती है। बट फ्रेशर्स को स्टेयर केस स्किप कर सकते हो आप इसको, बिकॉज़ ये टॉपिक एक एक्सपीरियंस का है, एक्सपीरियंस engineers को इसकी थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत है। सो फोर्थ पॉइंट है आपका measurement. जब आप न्यूली ज्वाइन करते हो कोई भी साइट पे, देन आपको इंची टेप सब जगह यूज़ होता है। आपने देखा होगा मिस्त्री या जो भी, हर कोई छोटा बड़ा हर कोई ये यूज़ करता है इंची टेप को। सो आपको उसमें फिट या इंचेस एम एम एक्सेट्रा को कन्वर्ट करना आना चाहिए, देन अदर वर्क्स पॉसिबल नहीं है इसके बिना। बिकॉज़ जैसे आप फिट इंचेस में उसमें थोड़ी भी गड़बड़ हो जाती है तो आपका काफ़ी ज़्यादा मतलब Building में एक तो आपकी इकोनॉमिकली आपको थोड़ा लॉस हो सकता है और वैसे भी आपका स्ट्रक्चर की मतलब अपीयरेंस ख़राब हो सकती है उसकी, अगर आपकी छोटी सी मिस्टेक भी होती है तो।
सो, बहुत सारे measurement यूनिट्स यूज़ होते हैं जो साइट में like square feet to metre square में कन्वर्ट करना आना चाहिए आपको या फिर वॉल्यूम में भी अगर आप क्यूबिक मीटर में लेते हैं क्यूबिक फीट में एक्सेट्रा में तो ये बेसिक कन्वर्जन्स आनी चाहिए आपको। एक्सपीरियंस का वैसे ये टॉपिक नहीं है उनको तो measurement यूज़ नहीं होता उनका because उनको इतनी फ्लुएंसी आ चुकी होती है। बट और ना उनसे ऐसे कोई क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंटरव्यू में बट उनको थोड़ी काफ़ी मतलब एडवांस लेवल में ये चीज़ भी एक बार बार मैं बोल रहा हूँ कि जो फ्रेशर्स हैं उनको बेसिक आना चाहिए और जो Experienced engineers हैं उनको थोड़े एडवांस लेवल में आनी चाहिए कोई भी चीज़। सो, उनको विजुअली कोई भी चीज़ को अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं कि ये कितना कोई भी प्लॉट उनको दिखा के कि ये कितने गज़ का होगा या कितने स्क्वायर फीट का होगा मतलब उनको बार बार इंची टेप की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और जैसे एक स्लैब कास्टिंग हो रही है तो वो ऐसे विजुअली देख के बता सकें कि इतने मीटर क्यूब इसमें कंक्रीट लगेगा या फिर आरएमसी का अगर ट्रक ऑर्डर कर रहे हैं तो वो बता सकते हैं कि कितने ट्रक्स में ये कंक्रीट हो जाएगा अपना स्लैब का। या मान लिया कहीं पे आपका पीओपी का वर्क चल रहा है या पेंट एक्सेट्रा का तो उसकी measurement लेना आना चाहिए कि क्या चीज़ आपकी स्क्वायर फीट में आएगी और कौन सी चीज़ आपकी रनिंग फिट में। जैसे वाल्स और सीलिंग के रेट्स अलग अलग होते हैं सो उसकी measurement को मर्ज भी नहीं करना है आपको। सो ये सब विद एक्सपीरियंस आता है। Okay so next point is softwares. वैसे तो बहुत सारे Softwares हैं जो एक site engineer, architect, quantity surveyor और जो आ, होते हैं billing engineers and even project manager तक यूज़ करते हैं। बट एज ए Fresher आपको ऑटोकैड का Basic knowledge होना चाहिए। ऑटोकैड थ्री डी आता है then fine, otherwise two D is enough. और इंटरव्यूअर आपसे ऑटोकैड की फुल फॉर्म्स पूछ सकता है या फिर पीडीएफ में उसको कैसे कन्वर्ट करता है करते हैं, then line, rectangle, offset etcetera जो भी आप कमांड्स यूज़ करते हो इन सब के बारे में आपको ये या फिर आपके जो शॉर्टकट्स हैं वो सब का आपको आने चाहिए। और साथ में आपको एम एस एक्सेल का Basic knowledge आना होना चाहिए क्योंकि एम एस एक्सेल हर जगह यूज़ होता है आजकल। इसी तरह Experienced हैं जो एक्सपीरियंस को तो ऑटोकैड का मतलब कि कंप्लीट आना चाहिए, उसमें आपको टू डी भी आना चाहिए और थ्री डी भी आना चाहिए। साथ में आपको एम एस एक्सेल प्लस जो आपकी स्टैड प्रो हो गया या फिर ई टैब्स हो गया, इन दोनों में से आप एक कर सकते हो, वैसे दोनों सेम पर्पज़ है दोनों का। और साथ में आप रेविट कर सकते हो।
सो, इतना काफ़ी होगा एक एक्सपीरियंस के लिए। प्लस अगर आप ऑलरेडी जॉब में हैं और आप हायर प्रमोशन के लिए आप वो कर रहे हो देन आप सीख सकते हो। जैसे आप अगर प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए अप्लाई कर रहे हो देन आप एमएस प्रोजेक्ट कर सकते हो और साथ में प्राइमवेरा कर सकते हो। ये दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एक और बात है जो मतलब ऑफ द टॉपिक है, जो इसमें टॉपिक का पार्ट नहीं है बट मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर आप प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए अप्लाई कर रहे हो देन आपको सीपीएम सर्टिफिकेट होता है एक कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, वो एक डिप्लोमा होता है, वो चीज़ आप कर सकते हो। वो बेटर रहेगा अगर आप एक्सपीरियंस दो साल का एक्सपीरियंस लेके आप करो वो चीज़, क्योंकि उससे आपको बेसिक पता चल जाएगा। अगर आप डायरेक्टली डिग्री के बाद करते हो देन आपको वही सेम प्रैक्टिकल नॉलेज तो होगा नहीं, आपको बस थ्योरेटिकल नॉलेज होगा। इसलिए आपको बेनिफिशियल रहेगा अगर आप दो साल एक्सपीरियंस की बात करो। और साथ में एक और आता है पीई सर्टिफिकेट, वो होता है प्रोफेशनल इंजीनियर सर्टिफिकेट। ये काफ़ी रेयर engineers होते हैं जिनके पास होता है, और अगर आपको ये मिल जाता है देन आपको जो फाइंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट है आपका Quantity estimation. देखो कोई भी कंपनी है जो Fresher से वो ज़्यादा एक्सपेक्ट तो नहीं करती है, बट उनको एटलीस्ट मटेरियल की क्वांटिटी निकालनी आनी चाहिए। फॉर एग्जांपल आपको अगर कोई स्लैब, कॉलम, बीम या फुटिंग में कंक्रीट क्वांटिटी कैसे निकालनी है ये सब आपको पूछा जाए, या फिर उसमें क्या ग्रेड है कंक्रीट का, उसके बेस पे आप कितनी उसमें क्वांटिटी है सीमेंट की, सैंड की, एग्रीगेट लगेगा, ये सब आपको आना चाहिए। इसमें कुछ बेसिक मैथमेटिकल फार्मूलाज भी यूज़ होते हैं, बट आप बस एक L Y B Y H ये जो फार्मूला लिखा है ये आप यूज़ कर सकते हो। ये वॉल्यूम निकलता है इससे, इससे आपका कंक्रीट का वॉल्यूम निकाल सकते हो, या फिर ट्रक में कितनी सैंड है या रोड़ी है, या फिर इवन जो नंबर ऑफ ब्रिक्स है, वो सब एक ही फार्मूला काफ़ी है आपके लिए। अगर आप एक्सपीरियंस की बात करें तो उसके लिए आपको सब एडवांस लेवल पे आना चाहिए। Advance level plus mathematical formulas plus quick analyzation plus visual estimation, ये सब आना चाहिए आपको। और फॉर एग्जांपल हर टाइप के स्ट्रक्चर या शेप की क्वांटिटी है या उसमें कितना मटेरियल लगेगा, सब एक्यूरेटली एंड फास्टली आना चाहिए आपको। फॉर एग्जांपल अगर आपकी फाउंडेशन है वो आइसोलेटेड फुटिंग है यूज़ हो रही है आपकी, तो आपको पता होगा इस टाइप की होती है आइसोलेटेड फुटिंग। जो नीचे जो शो किया है ये है आपका क्यूबॉइड, और जो ऊपर है ये है ट्रेपोजॉइडल शेप। तो क्यूबॉइड का तो आपको सिंपल पता है कि L Y B Y H formula है, और जो आपका ट्रेपोजॉइडल शेप है उसका ये फार्मूला है। सो, इस तरह के काफ़ी मतलब चीज़ें होती हैं। जैसे आप कटिंग लेंथ फाइंड करते हो उसमें भी आपको डिफरेंट चीज़ें होती हैं। तो ये सब काफ़ी एक्सपीरियंस को आनी चाहिए ये।
प्लस इसका एक देखो, जैसे ये जुगाड़ लिखा है मैंने, ये भी आप यूज़ कर सकते हो, ये जल्दी जल्दी कैलकुलेशन के लिए। अगर आप फार्मूला नहीं यूज़ करना चाहते then आप यूज़ कर सकते हो one point five into L Y B Y H, इससे भी आप ट्रेपेजॉइडल फुटिंग की वॉल्यूम निकाल सकते हो। Okay, so next seventh point है आपका Concrete grades एंड ratio. आपको अगर पूछा जाए कि एम फिफ्टीन में क्या ratio यूज़ होता है, देन काफ़ी फ्रेशर्स हैं जो उनको आंसर नहीं पता होगा। सो ratio भी one of the most asked question होता है। जैसे यहाँ पे एम फिफ्टीन से लेके एम थर्टी तक के ratio दिए हुए हैं। सो ये देखो, जैसे ये लिखा है एम फाइव का है one ratio five ratio ten, M seven का one ratio four ratio eight, इसी तरह टेन फिफ्टीन सबके हैं। एम ट्वेंटी का one ratio one point five ratio three, इसी तरह एम थर्टी का one ratio one ratio one. So ये सब आपको आने चाहिए। और जैसे कि आगे जो ratio गिवन होते हैं, जो Experienced का काम है वो आपको इतने से काम चल जाएगा। एक्सपीरियंस को ratio के साथ साथ जो हायर रेशियोज़ हैं, जैसे एम फोर्टी की बात कर लें या कोई भी है, तो वो पता होना चाहिए। जैसे नॉमिनल मिक्स क्या होता है, डिज़ाइन मिक्स क्या होता है, इनमें डिफरेंस क्या है। या समटाइम्स जो बेटर फिनिशिंग के लिए क्या करते हैं हम कि उसमें डस्ट की क्वांटिटी इंक्रीज़ कर देते हैं, डस्ट बोल लो, सैंड बोल लो या वदरपुर, उसकी क्वांटिटी इंक्रीज़ कर देते हैं हम, वो भी पता होना चाहिए। और साइट में सबसे ज़्यादा तसला या बोरी ये चीज़ यूज़ होती है जब भी आप कोई मिक्स बनाते हो तो इसमें लेके जाते हो आप उसको। सो let आपको बोला जाए कि अगर कोई पोर्शन कास्ट करना है आपने कोई भी स्लैब का या किसी चीज़ का, then M fifteen M twenty five grade use कर रहे हैं मान लिया, then you should be capable of explaining how many tasla dust and aggregate will use in one cement bag. So ये सब आप, अगर आपको पता है देन आप बता सकते हो, आप इंटरव्यू के लिए आपके हेल्पफुल रहेगा। और जैसे इसमें लिखा है वन बैग सीमेंट होता है अप्रोक्सीमेटली तीन तसले, जो एक नॉर्मल साइज़ के आते हैं, वैसे तो बड़े साइज़ के भी होते हैं। उसी तरह जो एक, एक क्यूबिक फिट होता है उसमें आपके अप्रोक्सीमेटली थ्री पॉइंट फाइव सेवन तसले आते हैं, ठीक है। सो एट्थ पॉइंट आपका Tests. टेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। सबसे ज़्यादा जो आपका यूज़ होता है वो है compaction test, compressive strength test. So compressive strength आप अगर सिर्फ एक टेस्ट भी आता है अगर आपको एज ए Fresher हो तो सबसे ज़्यादा मोस्टली यही चीज़ पूछी जाती है। उसमें आपसे क्या क्या पूछ सकता है, एक तो आपका क्यूब का साइज़ हो गया जो one fifty five, one fifty five, one fifty M M में आता है ये। उसी तरह वेट हो गया एट पॉइंट वन के जी हो गया, और साथ में आपको seven and twenty eight days की उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ पता होनी चाहिए। सो, ये सब एज ए Fresher आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इसके अलावा आप स्लम्प टेस्ट कर सकते हो, कोर कटर टेस्ट हो गया।
या फिर मटेरियल जो आते हैं साइट पे उनके ऑन साइट टेस्ट पता होने चाहिए। लेबोरेटरी की आप पढ़ सकते हो वैसे जो उसमें परफॉर्म होते हैं। और अगर आप हाईवे में जॉब करते हो देन आपको बिटुमिन के टेस्ट पता होने चाहिए, जैसे आपका सॉफ्टनिंग पॉइंट हो गया, पेनिट्रेशन टेस्ट हो गया, या फिर डेफिनेशंस होगी जैसे फ्लैश पॉइंट, फायर पॉइंट्स वगैरह, ये सब आना चाहिए आपको। और इसके साथ में आपको जैसे स्पेसिफिक ग्रेविटी टेस्ट हो गया या फिर लॉस एंजलिस एब्रेजन टेस्ट हो गया। इसी तरह सर्वे के भी कुछ टेस्ट होते हैं, जैसे प्लेन टेबल का हो गया, कंपास का हो गया, या फिर आप थियोडोलाइट्स वगैरह यूज़ किया होगा आपने। ऑटो लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसका एक सेपरेट वीडियो बन सकती है उस पर, तो ये सब भी आपको पता होने चाहिए। लास्ट है आपका Miscellaneous. देखो ये जो एट पॉइंट्स बताया ये काफ़ी हैं आपके उसमें, पर अगर आप एक्स्ट्रा कर रहे हो देन आप कर सकते हो। जैसे Miscellaneous में आपको आ गया, जैसे कोई भी स्ट्रक्चर है उसका आपको कवर पता होने चाहिए। Cover blocks पे मैंने एक वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसी के साथ साथ आपको ऑटो लेवल के बेसिक पता होना चाहिए, जैसे उसमें बेसिक ही आप जान लो कि आपको क्या क्या होता है उसमें, वो काफ़ी है। वैसे अगर आप Experienced होते हैं ना, आपको उसका डिस्टेंस, स्लोप या फिर एलिवेशन मेजरमेंट ये सब पता होनी चाहिए, कैसे कैसे करते हैं ये, या इसमें क्या क्या आपको बबल कैसे सेट करना है, सो ये सब आना चाहिए। और आप सीख सकते हो जैसे बेसिक डिटेल सीख सकते हो, जैसे कॉलम की बीम, स्लैब, फुटिंग, ब्रिक्स वगैरह, इनकी क्या क्या स्पेसिफिकेशंस होती हैं। और अगर Experienced हो देन आपको बिल्स आने चाहिए, बिल्स कैसे बनाते हैं, डीपीआर, सुपरविज़न हो गया, स्टील डिटेल्स, क्लाइंट्स को कैसे हैंडल करना है, सब कॉन्ट्रैक्टर या सीनियर्स वगैरह को। और इसी तरह इलेक्ट्रिक प्लम्बिंग वगैरह की ड्राइंग्स आती हैं, फिनिशिंग होता है, फिनिशिंग में क्या क्या आ जाता है, आपका टाइल्स आ जाता है, पीओपी वर्क्स हो गया, पेंट, पुट्टी एक्सेट्रा, या फिर आप एसीपी शीट्स लगती हैं आजकल, या वुडन वर्क्स हो गए, डोर फिटिंग, चौखट वगैरह जो फिट होती है। और इसी के साथ कुछ देसी जुगाड़ होते हैं, वो भी आपको पता होने चाहिए। सो ये सब काफ़ी है आपके लिए। ओके, सो इसके अलावा इंटरव्यूअर आपकी मेंटल स्ट्रेंथ को चेक करते हैं, लाइक आपसे डिफरेंट सिचुएशन में आप कैसे वर्क कर सकते हो उसमें। जैसे आपको मान लिया दो तीन साइट्स होंगी आपके पास, तो आप एक ही टाइम पे कैसे हैंडल करोगे सबको।
यही कुछ पॉइंट्स हैं जो रिपीटेडली इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। फ्रेशर्स को मैं बोलूँगा कि यही सब आप पढ़ के जाओ और कॉन्फिडेंस के साथ आंसर दो, बिकॉज़ अगर नॉलेज कम भी है आपका और कॉन्फिडेंस जो है वो आपका साउथ मूवी के हीरो जैसा है, तब भी आपके सिलेक्शन के चांसेस जो हैं बढ़ जाते हैं। ठीक है, सो वीडियो काफ़ी लेंथी हो गई है और hope this will help you. So guys, channel को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो अच्छी लगी हो देन लाइक कर दो, और अगर कोई और पॉइंट्स आपके माइंड में है तो कमेंट में आप बता सकते हो। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।